हेलो विद्यार्थियों, nav bharti शिक्षा परिवार में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोगों ने statistics के लेसन चालू किए हुए हैं और statistics के लेसन के अंदर तीन लेसन हमारे हो चुके हैं। प्रथम लेसन में हमने statistics की भूमिका और statistics के अंदर सेंट्रल tendency के जो मेजर होते हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप होते हैं, वो उनके बारे में हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लिया था। द्वितीय लेसन में हमने मीन और माध्य निकालने से पहले आंकड़ों का व्यवस्था किस प्रकार से करते हैं और किस प्रकार से फ्रीक्वेंसी टेबल बारंबारता सारणी बनाते हैं, ये हमने जाना था। तीसरे लेसन के अंदर हमने मीडियन माध्यिका किस प्रकार से निकालते हैं, वो तीन एग्जाम्पल्स के द्वारा हमने उसको समझने का प्रयास किया था। आज मैं आप लोगों के सामने mode, bahulak, सांख्यिकी में bahulak जो केंद्रीय प्रवृत्ति का एक माप है, उसे किस प्रकार से ज्ञात करते हैं वो लेकर प्रस्तुत हुआ। मित्रों, bahulak निकालना बहुत ही आसान है। bahulak निकालने के लिए हमें जो भी आंकड़े हैं इसे उनमें सबसे अधिक सबसे अधिक जो आंकड़ा आया है वो bahulak होता है। The mode of a set of data values is the value that appears most often. सबसे ज्यादा बार प्रकट हो वो वैल्यू आपकी mode कहलाती है, bahulak कहलाती है। मैं उदाहरण लेता हूं, जैसे किसी विद्यालय के अंदर, किसी कक्षा के अंदर कुछ विद्यार्थियों के दस में से अंक प्राप्त किए गए और प्राप्तांकों का bahulak ज्ञात करना है, तो हमें देखना है कि कौन सा अंक सबसे ज्यादा बार हमें दिखता है, तो इसको हम निकालते हैं। देखिए, पांच का अंक के बारे में हम देखते हैं। पांच का अंक कितनी बार दिख रहा है हमें? एक बार दिखा, दो बार दिखा, तीन, चार, चार बार। फिर दूसरा अंक आता है छह। छह का अंक कितनी बार? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और पांच बार। फिर आता है सात का अंक। सात का अंक कितनी बार दिख रहा है ये देखते हैं हम। सात का अंक दिख रहा है एक बार, दो बार और तीन बार, तो तीन बार दिखा, ठीक है। फिर चार का अंक कितनी बार दिखता है? एक, दो, तीन, तीन बार। फिर इसके बाद में नौ का अंक है। नौ अंक कितनी बार है? एक बार, दो बार, तीन बार। इसके बाद में आठ का अंक है, ये कितनी बार है? एक बार है, ये दो बार है।
ये एक तरह से बारंबारता सारणी है जो हम बनाते हैं। बारंबारता सारणी बनाने के बनाते हैं सबसे पहले सबसे छोटा अंक, उसके बाद में उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा, उससे बाद उसके बड़ा, फिर ऐसे करके हम इसको एसेंडिंग ऑर्डर में जमा लेते हैं। ये हमारी एक्स कहलाती है। एफ, ये अंक कितनी कितनी बार आया? चार आया तीन बार, पांच आया चार बार, छह आया पांच बार, सात आया तीन बार और आठ आया दो बार और नौ आया तीन बार। ये इनकी फ्रिक्वेंसी टेबल बन जाती है इस प्रकार से। लेकिन अभी हमने पढ़ा इस प्रकार से ये इनकी बारंबारता सारणी है। तो अभी हमने देखा था the mode of a set of data values is the value that appears most often. सबसे ज्यादा बार देखिए, तो सबसे ज्यादा बार हमें क्या दिखा? छह का अंक। ठीक है, तो छह का अंक पांच बार देखा, बाकी सब तो कम अंक कम बार देखे। जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा हो, हम यूं कह सकते हैं जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा हो वो अंक हमारा bahulak है। इसमें bahulak क्या होगा? इसमें bahulak होगा आपका, bahulak माने mode, इसमें mode जो होगा वो होगा आपका सिक्स। तो सिक्स आपका उत्तर है, आंसर है। ठीक है, बात समझ में आई? जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा हो वो आपका bahulak. चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं हम। ये एग्जांपल है जिसमें बारंबारता सारणी बना के दी हुई है, इसमें bahulak निकालो तो बहुत आसान है। अभी अभी मैंने बताया था जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा हो, बारंबारता माने बारंबारता है ना, फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा हो, पांच सात तीन आठ छह चार, तो ये वाली ये सबसे ज्यादा है। तो जो बारंबारता सबसे ज्यादा हो वही अंक आपका bahulak है। तो यहां पर mode क्या होगा? mode होगा यहां पर सात, सात आपका आंसर है। ठीक है, बहुत आसान है। अब यदि बारंबारता सारणी आपको दी हुई है इस प्रकार से क्लास इंटरवल के अंदर वर्ग अंतराल में दी हुई है, वर्ग अंतराल में, तो वर्ग अंतराल में दी हुई बारंबारता सारणी में bahulak कैसे निकालते हैं? तो आपने कहा सबसे ज्यादा बारंबारता, अभी अभी हमने सीखा सबसे ज्यादा बारंबारता जिससे की हो वही bahulak होता है। तो यहाँ सबसे ज्यादा बारंबारता दस है, तो यहाँ bahulak तो चालीस और पचास के बीच होगा ना, लेकिन क्या होगा इसको निकालने के लिए हमें एक फार्मूले की आवश्यकता पड़ती है। उस फार्मूले के आधार पर हम इसका bahulak प्राप्त करते हैं। फार्मूला है आपका ये, Mode equals to L plus bracket में F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into H. यहाँ पर एल क्या है, एफ वन क्या है, एफ जीरो क्या है, एच क्या है, ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। यहाँ पर एल है lower limit of the modal class. अब मॉडल क्लास क्या, bahulak वर्ग। ये bahulak वर्ग कैसे होगा, ये bahulak वर्ग कैसे ज्ञात करेंगे, वही तरीका निकालेंगे हम कि जो सबसे ज्यादा जिसकी बारंबारता, सबसे ज्यादा बारंबारता जिस वर्ग की है वो bahulak वर्ग कहलाएगा आपका। ये वाला, ये वाला वर्ग आपका मॉडल क्लास है, bahulak वर्ग है, ये वाला कहलाएगा आपका bahulak वर्ग, bahulak वर्ग या मॉडल क्लास। ठीक है, अब इससे bahulak वर्ग की जो लोअर लिमिट होती है 40, दिस, ये है आपकी एल। ठीक है, इसके बाद में H, size of the class interval, अंतराल, इसका वर्ग अंतराल, एच क्या है, वर्ग अंतराल। ये कैसे निकालेंगे, आपको पहले से निकालना आता है। 50 में से 40 माइनस कर दीजिए तो 10 आ जाएगी। ये 50 कहां से है, 50 ये रहे। ठीक है, इस 50 वर्ग अंतराल आ जाएगा, क्लास इंटरवल आ जाएगी, एच आ जाएगी। इसके बाद F one, F one frequency of the modal class, modal class की जो फ्रीक्वेंसी है ये 10, 10 है आपकी एफ वन, ये है आपकी एफ वन। ठीक है, और इसके बाद में आपके F zero, F zero frequency of the class preceding the modal class, preceding उसके ऊपर वाली, पहले वाली आठ, आठ आपकी एफ जीरो। ठीक है, F two frequency of the class succeeding the modal class, succeeding बाद वाली, अगली वाली, नेक्स्ट चार, ये आपकी होगी फ्रीक्वेंसी ऑफ द सक्सीडिंग, जो नेक्स्ट वाली मॉडल क्लास है उसका जो एफ है फ्रीक्वेंसी है वो आपकी ये होगी एफ टू। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने देखा कि इसमें जो भी आपके सूत्र में है L, F one, F zero, ये सब आपको प्राप्त हो गए हैं। तो इनको जब हमने फाइंड कर लिया, पता कर लिया क्या होंगे, तो उसके बाद mode निकालना आसान है। तो हम mode निकालते हैं। देखिए यहाँ mode एल है, एल कितना था चालीस, चालीस लिखा, फिर प्लस का चिन्ह, बड़ा ब्रैकेट, एफ वन को ऊपर लिखना है, एफ जीरो को ऊपर लिखना है, ठीक है। तो एफ वन कितना दस, तो दस यहाँ लिखेंगे, माइनस एफ जीरो कितना आठ, आठ यहाँ लिखेंगे, नीचे टू एफ वन दो गुणा दस माइनस एफ जीरो कितना आठ, फिर माइनस, फिर एफ टू, एफ टू लिखना है, एफ टू कितना चार, चार लिख देंगे, फिर इधर इंटू करके एच, एच कितना है दस, दस यहाँ लिख देंगे। इस प्रकार से हम इस फार्मूले को अब हल करेंगे। चालीस प्लस ऊपर क्या था दस में से आठ गए तो दो, नीचे दस दूनी बीस और माइनस माइनस की जुड़ जाएगी, तो आठ भी माइनस के चार भी माइनस के, तो माइनस के हो जाएंगे बारह इंटू दस, चालीस प्लस दो बटे बीस में से बारह गए तो आठ इंटू दस। इन्हें सॉल्व कर लेते हैं, दो एकम दो, दो चौक आठ, दो से कट गया, ये भी दो से कटेगा, दो पंजो दस और दो दूनी चार, तो अब आपका आ गया है चालीस प्लस पाँच बटे दो, पाँच में दो का भाग देंगे तो दो दूनी चार, एक बचा, एक के आगे जीरो लग गया तो हो गया वो दस, दस में दो का भाग गया दो पंजो दस, तो ये आ गया दो पॉइंट पाँच, तो ये आपका हो गया चालीस में दो पॉइंट पाँच जोड़ेंगे तो आ गया आपका बयालीस पॉइंट पाँच, ये आपका आ गया आंसर, ये आपका mode है, bahulak है आपका। इस प्रकार से हम bahulak निकालते हैं। तो हमने bahulak निकालना अभी देखा कि जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा हो वो bahulak होता है, और वर्ग अंतराल के अंदर bahulak वर्ग जिसकी बारंबारता सबसे अधिक है वो bahulak वर्ग है, और उसको किस प्रकार से हम bahulak निकाल सकते हैं। तो विद्यार्थियों, आप और भी bahulak निकालने का प्रयास कीजिए, और मैं आपको कुछ आपके व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर एक प्रश्न भी भेजने वाला हूं, उस प्रश्न को भी हल करिए। इस प्रकार से आप bahulak निकालना सीख जाएंगे। धन्यवाद।